Subscribe कीजिए technicalgyan चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, technicalgyan चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं submersible single phase submersible motor starter के बारे में। पहले ही हमने डायरेक्ट ऑनलाइन यानी कि dol motor starter के बारे में वीडियो बना के रखा है, आपने नहीं देखा है तो मैं यहाँ पे आई बटन पे दे दूंगा और चैनल पे भी जाके आप देख सकते हैं। सबमर्सिबल मोटर के बारे में भी हमने वीडियो बना रखा है, आपने नहीं देखा है तो वो भी देख लीजिए। मगर आज हम बात करने वाले हैं single phase submersible motor starter के बारे में। ऐसा क्यों? क्योंकि मुझे कुछ कमेंट आए थे कि मैंने dol motor starter के बारे में बताया था, वहाँ पे कमेंट आए थे कि इसमें कैसे कैपेसिटर लगाए जाते हैं वगैरह वगैरह। तो ये थोड़ा कंफ्यूजन वाला था, इसीलिए इसका थोड़ा कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले इसके कंपोनेंट के बारे में आपको बता दूं तो कंपोनेंट में ऐसे है कि सबसे पहले ऊपर लग जाता है इसके अंदर थर्मल ओवरलोड रिले, जो कुछ हद तक मोटर को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। उसके नीचे बात करें तो लग जाता है कॉन्टेक्टर ब्लॉक, जिसमें ब्लेड लगे हुए होते हैं, वहाँ से मोटर स्टार्ट होता है। फिर आगे उसके नीचे बात करें तो वहाँ पे लगा हुआ होता है starter और उसके नीचे लगी होती है कोयल। जो starter है वो अप डाउन होता है, मतलब मूवेबल है, और उसके नीचे जो कोयल यानी ट्रांसफार्मर लगा हुआ होता है वो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है और starter को अप करता है। मतलब कि जब भी आप ऑन वाला बटन प्रेस करेंगे तो वो कोयल एक्टिवेट हो जाएगा। एक्टिवेट होने पे वो starter को अप कर देगा। अब इसीलिए करेगा कि इसमें मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है और ये लगा हुआ होता है कुछ मेटल के प्लेट से जुड़ा हुआ होता है, और जो हमारा starter है वो उसमें भी मेटल के प्लेट्स होते हैं। मतलब दोनों साइड ऑपोजिट एक एक पोल जनरेट होगा मैग्नेटिक फील्ड का। एक साइड साउथ हुआ तो दूसरे साइड नॉर्थ होगा। तो दोनों फील्ड जब जनरेट होगी तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और आपस में जुड़ जाएंगे यानी चिपक जाएंगे। मगर एक प्रॉब्लम यह है कि जब भी आप बटन प्रेस करेंगे तभी कोयल स्टार्ट होगा, बटन छोड़ेंगे कोयल ऑफ हो जाएगा। तो इसीलिए हम लोग 4 पोल का कॉन्टेक्टर यूज करते हैं और ब्लॉक भी 4 पोल का होता है। मतलब जो 3 पोल है वो मोटर के लिए, मोटर के तीनों वायर उसमें लग जाएंगे, मगर जो चौथा पोल है वो एनसी का यानी कि करंट को चालू रखने का काम करता है। जब भी आप प्रेस करेंगे बटन तो कॉन्टेक्टर जैसे ही जुड़ेगा और जो चौथा पोल है वहां से कोयल को पावर मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जो बटन से करंट मिल रहा है वही करंट उसको बाद में वो चौथा पोल है वहां से मिलेगा।
ये तो हो गया कॉन्टेक्टर और इसके मटेरियल की बात। आगे बात करते हैं बटन की। तो इसमें 3 बटन होते हैं। नॉर्मल starter में 2 बटन होते हैं, मगर इसमें 3 होते हैं। तो जो सबसे पहला स्टार्टिंग का बटन होता है वो 2 काम करता है। एक तो काम करता है हमारा जो कोयल है उसको स्टार्ट करने का, और दूसरा जो काम है वो काम करता है जो कैपेसिटर, स्टार्टिंग कैपेसिटर लगा होता है उसको भी स्टार्ट करने का, क्योंकि इसमें स्टार्टिंग कैपेसिटर की भी ज़रूरत रहती है, रनिंग कैपेसिटर की भी ज़रूरत रहती है। इसलिए स्टार्टिंग कैपेसिटर तभी तक एक्टिवेट होगा जब तक आप उस बटन को प्रेस करके रखेंगे। मैक्सिमम 30 सेकंड तक ही आपको प्रेस करना है। ज़्यादा प्रेस करने के लिए रखेंगे तो आपका मोटर भी खराब हो सकता है, आपका कैपेसिटर भी लीक या फिर खराब हो सकता है। दूसरे बटन की बात करें तो रेड वाला बटन है, इसको ऑफ करने के लिए, मतलब उसमें NC होता है। NC का मतलब ये है कि जो कोयल को लगातार पावर मिल रहा है मैग्नेटिक फील्ड के लिए, वो जब भी आप बटन प्रेस करेंगे तो वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो कोयल डाउन हो जाएगा। और अपना जो चौथा पोल है जो उसको लगातार ऑन रखता है वो भी डिस्कनेक्ट हो जाएगा। बाद में कोयल जब तक आप स्टार्ट बटन नहीं दबाएंगे तब तक एक्टिवेट नहीं होगा। उसके साइड में दूसरा जो ग्रीन बटन लगा हुआ है वो ग्रीन बटन ये काम करता है कि आप उसको प्रेस करेंगे तो स्टार्टिंग कैपेसिटर नहीं स्टार्ट होगा। रनिंग कैपेसिटर पे आप मोटर को स्टार्ट कर सकते हैं, मगर रनिंग कैपेसिटर पे कुछ ऐसा इमरजेंसी है तभी आप स्टार्ट करें, वरना इसको स्टार्ट नहीं करें, क्योंकि इससे आपका मोटर खराब हो जाता है। क्योंकि जब मोटर स्टार्ट होता है तो बहुत सारे टोर यानी पावर की जरूरत रहती है, इसका किक लोड आता है, इसीलिए हम लोग इसमें लगाते हैं स्टार्टिंग कैपेसिटर। अब बात करते हैं वायरिंग की, क्योंकि इसमें भी बहुत सारा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन इसलिए कि जो आ रहे हैं वायर जो करंट के, वो 2 ही वायर है, और मोटर के अंदर से जो आ रहे हैं वो 3 वायर है, 3 केबल आती है मोटर के अंदर से। तो जो हमारा 2 वायर 240 वोल्ट आ रहा है वो लग जाएगा अपना starter में, वहां से वो दोनों वायर डायरेक्ट चले जाएंगे थर्मल ओवरलोड रिले में, और उसके साथ एक वायर जाएगा हमारा कैपेसिटर में, जो स्टार्टिंग कैपेसिटर में भी जाता है और रनिंग कैपेसिटर में भी वही वायर जाता है। मगर स्टार्टिंग कैपेसिटर के बीच में एक स्विच होता है जो ऑन करने पर ही वो ऑन होता है, और ये दोनों कैपेसिटर में से घूम के जाता है हमारे थर्मल ओवरलोड रिले में। मतलब उसने एक खुद का फेज कैपेसिटर ने बना लिया, फ्रीक्वेंसी चेंज करके कैपेसिटर अपना फेज खुद ही बना लेता है। तो ये हो गए थर्मल ओवरलोड पे पहुंचते पहुंचते 3 फेज। बाकी का काम जो है वो थर्मल ओवरलोड रिले से करंट जाता है ब्लॉक में, ब्लॉक से जाता है कॉन्टेक्टर में, और कॉन्टेक्टर से आगे चला जाता है मोटर में। तो इसी तरह काम करता है हमारा सिंगल फेज मोटर स्टार्टिंग।
अगर और भी कोई आपका सवाल है starter के बारे में, कनेक्शन के बारे में, कुछ भी आपको ऐसी चीज़ है जो समझ में नहीं आई वीडियो में, तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हैं, तो मैं उसकी रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से वो रेड वाला बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे वीडियो देखते हैं मगर चैनल को सब्सक्राइब किए हुए अभी तक नहीं है। तो जल्दी से रेड वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।